Welcome to design institute. और आज मैं आपके लिए मैप लाया हूं जिसका साइज़ है आपका 40 बाई 30। फ्रंट और बैक है इसकी 40 फीट और जो इसकी डेप्थ है वो आपकी 30 फीट है। ये आपका फर्स्ट फ्लोर का मैप है, यानी कि पहली मंजिल का। तो इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें हमने आपको दो बेडरूम दिए हुए हैं, ये आपके 2 बेडरूम का सेट है। तो सबसे पहले आप स्टेयरकेस से यानी कि जीने से ऊपर आ जाते हैं, पैडियो से ऐसे घूम करके आप ऊपर आते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर हमने WC दी हुई है। WC का साइज़ है आपका 3 फीट 4.5 इंच बाय 4 फीट 1.5 इंच की आपको WC देखने के लिए मिल जाती है और WC का वेंटिलेशन आपका यहाँ से हो जाएगा। इसी के साथ आप इस डोर से अंदर एंट्री करते हैं तो आप लॉबी में आ जाते हैं। लॉबी का साइज़ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है 16 फीट 3 इंच बाय 14 फीट 4.5 इंच की आपको लॉबी दी गई है। और लॉबी के वेंटिलेशन के लिए आपको इस डोर के राइट और लेफ्ट साइड में विंडो देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ से आपका फुल वेंटिलेशन हो जाएगा। इसी के साथ आप इस डोर से छज्जे पे आ जाते हैं, यानी कि प्रोजेक्शन पर। ये आपकी बालकनी है जो कि आपको हमने 3 फीट की दी हुई है। ये सारी आपकी यहाँ तक की आपकी बालकनी हमने आपको दी हुई है। इसमें आपके दो फ्रंट है, एक इस साइड है और एक आपका इस साइड भी फ्रंट है आपका, यानी कि 40 फीट वाले साइड भी और 30 फीट वाले साइड भी, दोनों साइड में आपको ये फ्रंट आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसी के साथ ये आपका बेडरूम है। 3.5 फीट के डोर से आप इस बेडरूम में एंट्री करते हैं। बेडरूम का साइज़ आपको दिया गया है यहाँ पर 11 फीट बाय 14 फीट का ये आपको बेडरूम देखने के लिए मिल जाता है। और बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए आपको छज्जे की तरफ यहाँ पर विंडो भी देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ से आपका फुल वेंटिलेशन हो जाएगा। इस बेडरूम के बाद आप इधर चलते हैं तो ये आपको कुछ open area 6 feet 3 inch by 11 feet 10.5 inch का ये ओपन एरिया देखने के लिए मिल जाता है। ये ओपन रहेगा आपका, यानी कि यहाँ पर कुछ नहीं रहेगा। इसी के साथ ये आपको बात देखने के लिए मिल जाती है। आपको 6 फीट बाय 4 फीट 1.5 इंच की आपको बात यहाँ पर दे दी गई है। अब आप चलते हैं इस तरफ तो ये आपको किचन देखने के लिए मिल जाता है। 3 फीट के डोर से आप किचन में एंट्री करते हैं और इस किचन का साइज़ आपको दिया गया है 11 फीट बाय 7 फीट का ये आपका किचन बनाया गया है। इस किचन के वेंटिलेशन के लिए आपको यहाँ पर डोर के राइट साइड में ही विंडो भी देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ से आपका फुल वेंटिलेशन हो जाएगा। इसी के साथ इस किचन से आपको देखने के लिए मिल जाता है अटैच स्टोर, यानी कि वो सॉरी ये आपका वॉशिंग एरिया है। आप चाहें तो इसे स्टोर भी बना सकते हैं। 5 फीट बाय 4 फीट 1.5 इंच का ये आपको वॉशिंग एरिया इस किचन से अटैच कर दिया गया है। अब चलते हैं दूसरी तरफ, अपने इस साइड में आते हैं तो ये आपको बेडरूम देखने के लिए मिल जाता है। इस डोर से आप इसमें एंट्री करते हैं। 3.5 फीट का ये आपको डोर दिया गया है और बेडरूम का साइज़ है आपका 12 फीट बाय 11 फीट 1.5 इंच का ये आपको बेडरूम देखने के लिए मिल जाता है। इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए आपको विंडो दी गई है। यहाँ से आपका फुल वेंटिलेशन हो जाएगा।
इसी के साथ इस बेडरूम में आपको एक अलमीरा दे दी गई है, ये देख सकते हैं आप, 2 फीट की अलमीरा इस बेडरूम में आपको देखने के लिए मिल जाती है। इस बेडरूम से अटैच है आपकी टॉयलेट, जिसका डोर आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाता है। 5 फीट बाय 7 फीट की आपको टॉयलेट देखने के लिए मिल जाती है। टॉयलेट के वेंटिलेशन के लिए आपको पीछे से अरेंजमेंट कर दिया गया है, पीछे से आपका टॉयलेट का वेंटिलेशन हो जाएगा। ये टॉयलेट आपकी इस बेडरूम से अटैच की गई है। 2 BHK set की रिक्वायरमेंट थी, 2 बेडरूम चाहिए थे, तो दोनों बेडरूम हमने इनको दे दिए हैं। आप चाहें तो इससे कुछ रेफरेंस ले सकते हैं, ये आपका मतलब रेफरेंस है, आप इससे कुछ आइडियाज़ वगैरह ले सकते हैं। और आप चाहें तो डायरेक्ट हमसे कांटेक्ट करके भी अपना मैप बनवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से ले सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.